दोस्तों हिंदु धर्म में गाय को माता का स्थान दिया गया है इसलिए गाय को गौ माता कहा जाता है और हिंदु धर्म में गाय को माता का दर्जाद देने के बज़े से ही बहुती पवित्र माना जाता है यह भी कहा जाता है कि गाय में 33 कोटी देवी देवता विद्यमान होत या ऐसे कहें कि 33 कोटी देवी देवता उनमें वास करते हैं इसलिए गाव माता को बहुती पूजनिय माना जाता है कहा जाता है कि गाव माता को कुछ भी खिला देने से या उनकी सेवा करने से काफी सुपल की प्राप्ती होती है और ये भी कहा जाता है कि गाव माता उनकी काफी नेय रखते थे, इसलिए उनकी सेवा करते थे, दोस्तों गाय गौमाता की सेवा करने से, या उन्हें कोई छोटी से छोटी चीज भी खिला देने से, या उनके सामने कोई मंतर बोलने से, बहुत ही सूपफलों की प्राप्ति होती है, ऐसा माना जाता है, कि आपकी सभी स समस्याओं का अंत हो जाता है, गाय माता को दूद देने वाली माता का जाता है, गाय का दूद बहुत ही पोश्टिक होता है, का जाता है कि गौ माता को जो दूद होता है, वो अमरित तुल्ले होता है, गाय के दूद से बने घी, पनीर, दही, सबसे सुद्ध होने के साथ ही सर भीर बीमानियों का भी लाइद हो जाता है और गाय के गोवर से सूखे उपले बनाकर उसे जलाने से निकलने वाले दूएं से हवा में मौजूद विशेले कीटानू भी खत्म हो जाते हैं यही कारण है दोस्तों कि करोना काल में भी इसका बहुत इस्तमाल किया रहा है ताकि वातावरान में से एक और कीटानू और विशानू का नास हो और साथ गर्मे सकारत मकता भी फैले अगर किसी व्यक्ति के मंगल ग्रह के दोस हो या फिर सूर्य दोस हो तो ऐसे में गोमाता को यदि आप गुड़ खिला देते हैं वहीं अगर को चंदर ग्रह या सुक्र ग्रह को मजबूत करना चाहते हैं तो गोमाता को रोटी खिला देते हैं तो आपके जीवन का वेड़ा पार हो जाता है दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको यह भी बताएंगे कि आपको गोमाता को जो आटा आप खिलाते हैं सुबह सुबह उठकर के जो आप गोमाता के लिए लोवा निकालते हैं लोवा भी कहा जाता है उसे जो निकालते हैं और लोवा खिलाते हैं अगर आप उसमें एक चीज खास चीज अगर आप डाल देते हैं तो आपके जीवन में किस परकार से बदलावा सकते हैं आपकी रूठी हुई किसमत भी किस परकार से पलट जाएगी औ दोस्तों इसके लिए दोस्तों आप सुभस वध उठ जाएं जल्दी उठने के बाद इसना नादी कर लें और अपने नित्य कर्मब कर अपने उसोई घर में जाकर आप गोमाता के लिए उनके नवेद आप आठा लगाए या पर जो भी आप नित्य अपने घर के लिए खाना बनाने के लिए आटा लगाते हैं वही आटा लगाएं और उस आटे में बस नमक न डाले थोड़ा सा अगर आप हो सके तो आप अलग से लगा ले और उसके अंदर थोड़ा सा गुड़ और थोड़ा से काले चने जो रात को अपने एक रात पहले भी गोई हो ऐसे चने गो माता को खेला दे, ऐसा माना जाता है कि गो माता को ये खेलाने से आपके घर में नए काम में को व्यवदान आ रहे हैं या मुश्क्HaL आ रही है तो वे भी हि आपकी दूर हो जाती है, दोस्तो वेसे भी का जाता है कि हर दिन की सुभा जब भी आप घर में रोटी बने तो पहरी रोटी आप गाय को जरूर ख़लानी चाहिए या फिर एक रोटी उनके लिए जरूर निकालनी चाहिए। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पैसे की तंगी को दूर करने के लिए या फिर धनकी प्राप्ति की इच्छा को पूरा करने के लिए आप कौन से उपाय कर सकते हैं। दोस्तों जब भी आप अपने घर में गाय के लिए रोटी बनाएं तो रोटी बनाने के बाद उस पर थोड़ा सा गुड़ या फिर शक्कर रख करके या उस पर थोड़े से चीनी के दने डाल करके उसके बाद आप गाय को रोटी अपने हातों से खिलाएं। या आपके मन में जो भी समस्याएं हैं पैसे से संबंदित खास करके दोस्तों अगर आपके कोई जीवन में समस्या है तो वे चली जाती है। आपके बढ़ाना चाहते हैं या फिर आपके घर में कोई विवास संपन करने के लिए कोई मुश्किल आ रही है या किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप इस उपाय को कर सकते हैं। दोस्तों इस उपाय के लिए आपको एक दिन पहले ही कुछ काले चने विगो कर रख देने हैं। और अगले दिन यानि जिस दिन आपको उपाय करना है उज दिन आप सुबच जल्दी उठ जाएं। और अपने नित्य कर्मों से निर्वित हो करके आप उन काले चनों को लेकर अपने घर में जो मंदिर है वहाँ पर बैठ जाएं। और एक देसी गी का दीपक जलाएं। ध्यान रखें कि ये देसी गी का दीपक गायh का देसी गी का दीपक होना चाहिए। किसी और गीका नहीं। उसके बाद मातालक्ष्मी और भगवान विष्णू की पूजा करने के बाद ओम नमो भगवते वासु देवा इस मंतर का 11 या 21 बार जाब करे और अपने घर में जो रोसोई घर है वहाँ पर जा करके आटा लगाए और उस आटे में उन चनों को डाल दे और उससे एक रोटी बनाए उस रोटी के उपर थोड़ा सा गुड रख करके आप गो माता को खिलाए और गो माता को खिलाने के बाद गो माता की पीट को सहलाए और पीट सहलाते हुए अपनी मनो कामना जितनी भी आपकी मनो कामनाई है या फिर आप जीवन की समस्या है उन्हें आप कह दीजिए वाले हैं इस एक मंतर को आपको केवल गौमाता से कह देना है या फिर आप गौमाता के सामने खड़े होकर के इस मंतर का उचारण करें दोश्तों गौमाता के लिए किये जाने वाले सभी उपाई तेती स्कोटी देवी देवताओं को सीधा संबोधित करते हैं और उन तक आप पचाते हैं आपकी समस्याइब पचाते हैं ऐसा माना जाता है कि साक्षाथ तेती स्कोटी देवी देवता पे दिमान होने की वज़ए से गौमाता के लिए कियागा कोई भी उपाए आपको बहुत ही जल्दी फल प्रजान करता है और सभी उपाए एक तरफ और गौमाता के के सामने खड़े होकर के बोल देंगे तो आपके जीवन में चाहे कैसे बी समस्या हो और चाहें आपके मन में कैसी मनुकामना हो फेप पूरी हो जाती है बस आपको ध्यान पुजा जो आप हरोज करते हैं वैं अवश्य करें उसम आता लक्षमी और स्रीहरी विश्नु का भी ध्यान करें उसके बाद अगर आप कुछ माथा खीरा सकते हैं तो वैं अपने साथ लेकर के जाएंे या क prowadना हैं तो भी अपने साथ ले करके जाए लेकिन अगर आप यह सभी कार्य करने में भी शक्षम नहीं है तो आप केवल खाली हाथ चले जाए और जहां कहीं भी आपको बैठी हुई गाय मिल जाए आप उसके सामने खड़े होकर हाथ जोड़ करके गौमाता की और देखते हुए इस मंतर का जाब करें मंतर इस प्रकार है दोस्तों ओम सर्व देव मै देवी लोकाना शुबनंदिनी मात मम विशित शकलम कुरून नंदिनी दोस्तों इस मंतर का आपको किवल पांच बार जाब करना है अगर पांच बार इस मंतर को कहें और उसके बाद अपनी सभी मनोकामना भी कहते हैं इस मंतर को चारण के बाद गौमाता को नमन कीजिए और मन में अपनी सभी मनोकामना कह दीजिए ऐसा करने से आपकी मनोकामना श्रीकर पूर्ण हो जाती है और साथ ही में आपको सभी देवी द प्रवाब देने लगता है इसके अलावा दोस्तों आपको जब भी मौका मेले तो गौमाता की सेवा अवश्य करें उन्हें हराचारा खिलाएं गोटी आदी खिलाएं जितनी संबब हो उतनी आप उनकी सेवा करें महिने में एक बार गौसाला अवश्य जाएं और वहां जाकर करके गाय को हरा थारा अवश्य के लाएं तो दोस्तों इसी के साथ मैं इस वीडियो का अंत करता हूं आपको अगरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली या जय गौमाता की एक बार अवश्य लिखें और साथी साथ इस चैनल को सब्स जय रख बली